अगर आपकी सोच छोटी है, तो छोटा ही विकास होगा, और सोच बड़ी है, तो बड़ा ही विकास होगा पूरा करने के लिए जो भी विकास करने पड़ेंगे पूरा करने के लिए जरूर करूँगा बस बिशकास की प्रकीरिया को पूरा करने के लिए भोट मांग रहा हूँ सरकार का जो वीजन है कि 2027 से 2030 तक भारत को बिक्सित राष्ट बनाना है और उसके मद नदर जो भारत सरकार पैसा और फंड महया करा रही है उस फांड को अच्छी तरह से पब्लिक के कारे करने के लिए उन्हें आवंटन कर सकूँ और उनका सही धंसे इस्तमाल कर सकूँ इस प्रोसेस के लिए मैं पब्लिक के लिए संपर्क में रहना चाहता हूँ वाज़ रहे हैं पंडी चित्र में उनको रोजगार देने के लिए यह क्या करेंगे हम लोग करते हैं तो है नहीं हम लोग डिपेंड करते हैं पूरी रूप से एकरिकलचर पर और यहां एकरिकल्चर में कितना आमदनी होता है किसान को यह सब हो अची कर जानते हैं आगर आग कम होती है तो उनका पर्चेशिंग पावर कमजोर रहेगा और वो जब कमजोर होगा तो हर धंदा सुलोच चलेंगे जिसका नतीजा यह होगा कि लोगों की बिरोजगार लोगों को रोजगार उपलब नहीं हो पाएगा यह सबसे बड़ी मुद्दा है कि किसानों की अमदनी क और कपड़ा पाणने और दावा कराने से ज्यादा पैसा अगर उपलब्द होता है तो हम लोगों को काम दे पाएंगे जिसे लोगों को रोजगार उपलब दो पाएगा और बेरोजगारी कुछ तो कम होगी अगर यह अबादी पूर्ण रुप से फायर नहीं करती है तो हम एक बिक्सीत राष्ट कभी नहीं बन सकते हैं आप सोचते हैं कि एक हैंट से काम चला लेंगे तो यह आपका कभी सपना पूरा नहीं होगा इसे पूरा करने के लिए आपको दोनों हाथ से मेहनत करने होंगे दोनों हाथ मतलब यह है कि एक तरफ अगर पूरी सहत एक तरफ महिलाओं को भी आपके कदम से कदम मिला कर चलना होगा तब ही आप पूर्ण उपसे बिक्सित राष्ट बन सकते हैं वाणने ता आपका सपना कभी पूरा नहीं होगा आप राजनीती में पैसे कमाने के लिए हैं कि समाज से वागर दो कीचड को साफ करने के लिए उतरना बेहत ज़रूरी है जब तक आप पूर नहीं पाते हैं तब तक आप इस कीचड को साफ नहीं कर पाएए pizza मानते हैं ने ने गंदगी जो है गंदगी जो है समाज में या भरष्ट चार जो लगा हुआ है पैसा जो आता है उस सही डंग से इस्तमाल नहीं हो पाता है उस गंदगी को दूर करना है राजनीती गंदा नहीं है बिना राजनीती को कोई देश चल नहीं सकता है सोच एक अच्छा चीज़ होना चाहिए जिसे जैसे माजी की सरकार फंड महिया कराती है उस फंड को आप सही डंग से इस्तमाल नहीं कर पाते हैं अगुए पूरा नहीं कर पाते हैं तो आप विकास कुछ सीमा को तो कहां प्राप्त कर पढ़ेगा जो देश चाहता है अच्छा आप यह बताइए कि मुखिया पढ़ का वेतन मात्र पचीस सो रुपए का बिलकुल लेकिन उस पचीस सो रुपए वेतन पर काम करने के लोग मुखिया बनने के लिए तमाम हज़कंडे अपना रहे हैं तमाम ख सबसे बड़ी चीज है कि अब उनकी क्या ठीली है उनकी क्या सोड कि पैसा इतना फह ऩज़िए वो क्या चाहते है क्या कामाना चाहते जाफ है kitто वह बता सकते हैं हम तो भजयाप पैसर दार्व मुर्गय पैस कारे पर अगर तो मुखल किजिये आपको को लगता है कि कि यहां है और दख्यात में लोग नली गली को व eta समझ लेते हैं जबकि बिकास कि स्रणी में यह वह आता Tibi करता है किकर समाजी की कि जीवह नस्त्र शुद्र है और लोगों की आमिद हो कि आठेश कर पाते हैं अपने पंछायत के लिए वह आ पर डिपेंद करता है बस यहीं करना चाहूंगा कि आप आपकी सोच ही आपके विकास का मार्ग परसस्त करेगा आप जैसा सोचेंगे आपका विकास वैसा ही होगा अगर आपकी सोच छोटी है तो छोटा ही विकास होगा और सोच बड़ी है तो बड़ा ही विकास होगा कि यह आपके उपर डिपेंड करता है कि आप अपना मत कैसे उमिद्वार को देते हैं और कैसा अपने लिए उमिद्वार चुनते हैं चलिए बहुत धन्यवाद आपका